ओपत्सुप लिए ऑनलक्त की सब्सक्राइब करोगद hammwire जके जल्दी सब्सक्राइब उल्ड वाले और आपको सुप्स्क्राइब मैं। आज में आपके साथ शेह करने जा रहे हैं हरे प्याज की सथी इसे हम बहुत ही ज्यादा लगता है इसे आप प्राथे के साथ सब कर सकते हो इससे बहुत ही जादा पसंद आता है तो चली वराना सट करती है इसलिए मैंने हरा प्याज लिया है एक किलो इसे हमने धोकर अच्छे से सुखा लिया है तो अब हम इसका छिलका उतार लेंगे इसकी हमने रूट और टिप को लगकर देना है तो भी येलो पॉश्टन ने उसको हम निकाल देंगे आईसे यह पीए बागी कि प्याजें इटेवी स्किन उतार देगे और रूड टिप को भी अलग कर देंगे तो चलिए अब हमें से बारिक बारिक काट लेते हैं इसमें मैं स्टेम का भी यूज कर रहे हूं और इसके लीव्स भी ले रहे हूं यह बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और इसका टेस्ट होता है वो नॉर्मल जो हम रेगुलर घर में यूज करते हैं तो थोड़ा सा नीठा होता है यह देखिए मेने सभी प्याज की अच्छे से कट कर लिया है इस राहे में हमने आयल या है इसे मच्छे सी घर्म कर लेंगे ऑल गर्म हो चुक है तो अब म हलका सा लाइट गोल्डन बांग होने तक भून लेंगे इसे हमने हलका सही भूनना है तार्फिस का कच्छा बांग दूर हो जाए और यह हलकी से सॉप्ट हो जाए कि अच्छी को हम लगाता चलाते रहेंगे अब देखें हलकी से लाइट गोल्डन बांग हो चुके हैं अब इसे निकाल लोते हैं आप लिक सकते हो कि हमने जादा गोल्डन पांग नहीं दिया यह एक्स्टा ओल है इसको हम निकाल दें इस तो बड़े चमश ओयल ही रखेंगे इसमें अब देख सकते हूं कि मैंने एक्स्टा ओल निकाल गिया है अब इसमें आदर चमश जीरा डालेंगे इसे हलका सा ब्राउन होने लेंगे अब इसमें जिंचर गालिक और ग्रीन चिली का पीस राओड़ेंगे इसे हमने गॉलन का रूहने देख भूल लेना है अपनी इसमें कटर हूं स्प्रिंग में डाल देंगे इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है एक से दो मिल्ट के लिए अच्छे से भूल लेना है प्याज को हम अच्छे से चला लेंगे तो अब हम इसमें टमाटर का पीस्ट आउड़ेंगे यह मैंने दो पर टमाटर लिए है और उनका पीस्ट कर लिए है अब हम इसे भी प्याज में अच्छे से मिला देंगे भीए इसे हमने तप तक पाला कना है क्यातकि प्याज का पाने सोखना यह अच्छे जनी होंत यह उछे मत अप्यूस्ट कुझे हैं और में यह सwyद्ध बाल कि अच्छे इसका पानी बिल्कुल सूख चुका है तो अब इसमे प्राइ किये हैं आलो डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे हमने 2-3 मिनिट के लिए पका लेना है ताकि आलो अच्छे से पक चाए अब इसमें हल्दी पाउडर डाल दी आदा चमच आदा चमच इसमे आदा चमच इसमें पाउडर डाला है इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसे हम 2-3 मिनिट के लिए पकाएंगे अच्छे से पक जाएं और सब्जी में मिल जाएं हमारी सब्जी बनकर क्यार है तो चलिए हम इसे गर्मागाम सर्फ कर देते हैं आप इसे प्लेन प्राटे के साथ सर्फ कीजिए बहुत ही जादा टेस्ट लगती है इसे आप नाश्टे में जुरू बना कर देखेगा यह बहुत ही जादा टेस्ट है कानी अगर आपको मेरे रेस्पी अच्छे लगे तो इसे आप इसे आप इसे आप इसे आप इसे आप किजिए, लाइ़ किजिए, ग्में किजिए, और मेरे देखे जापको श्राइब के लुट करना बूलीग